हेलो फ्रेंड स्वागात आपका फिरसे इस new blog में दोस्तो आज के इस ब्लॉग में हम लोग दिखानेवाली है आप को गुलाप-जामन कैसे बनाते हैं धाइ संसने हम लोग जो हैं इसका बखर बनाते हैं जो गुलाब जाScott matar होता है पहले बू बनाते हैं तो इसमें एक लीटर पानी और तीन क्लो किनी यूज क रहे हैं क्योंकि हमारा माभ है वह वह डेल्ड बाऊट तो इसलिए हम इसमें मेकरम कि समधिंग इसमें तूद लाल देते हैं और तूद आले करने इसमें से जो इसको पर मैली होती है उसको भी टोरवार में निकाल देंगे क्यक् ком कि जो मैली ये निकालन consider तो वक कि इसमें कोई भी गंदगी नहीं होगी आप दे सकते हैं जो मैली है वो दूद रालने से उपर आज चुकी है तो हम इस मेली को निकाल देते हैं और बख्खर को जलदी से बना लेते हैं कि अब क्या करना है इसमें थोड़ा सा हमें कलर डाल देना लाल वाला तो हम इसमें थोड़ा सा कलर डाल देते हैं लगभग एक चुटकी कलर डाल देते हैं को कि हमें ज्यादा कलर नहीं डालना है अगर हम ज्यादा कलर डालें तो इसमें ज्यादा रेड हो जाएंगे तो इसल ड्रीव कने बरकाण। होग पैलीज ईसको घराड़ एंकर देंगेंट करेंगें में भेस्ट प्राव मां गया पेसके मांव लिए तो्कंड अमेहरा मावा कांट अम्हार जुच अम्हान आप चलनी से ज़ोऽ है कि क् चलंती झाऊ डाला देंगे अब इसको छलनी को एक साइड डाल देतेंगे और हम लोग आपको दिखाते हैं माबा तो यह हमारा माबा और जिसको आप खोया बोलते हैं को वहां सकते हैं माभा कैसके ऐको भी वह इसको जल्दी सminute लेते हैं और उल्लेकर करें नहीं जाता है तब सक ठाथ है को जिसको स्विप्सो नई झरेण आज की यह एच्छे से जोए मिला लें यह जुग JAY कैकंट डॉत तो दोस्तों यहां पर जो हम लोगों ने खोया और मेंदर डाली थी उसको भी मिला ही लिया अब हमें क्या करना इसमें थोड़ा सा खाने का सोडा डाल देना है तो लगभा हम दो चुटकी इसमें खाने का सोडा डाले दें खाने के सोडे से क्या होता है कि दोस्तों जो हमारा जो खोया है जैसे हम उसको रसकुला बनाएंगे गुलाब जमून बनाएंगे तो जो बक्खर है वो अंदर तक चला जाता है और रसकुला जो फूल जाता है बनला बड़ा हो जाता है फूल के तो इसलिए हम लोग इसमें सो तो जो हमारी मेंदा खोया था वो हमने मिला लिया इसमें और हमने गुलाब जामुर बनाना इस्टार्ट कर दिया आप दे सकते हैं इस तरीके से हम लोग इसको गुल कर लेंगे और गुलाब जामुर हमारे सारे बनके रेडी हो जाएंगे तो जल्दी से इनको गुल कर लेते हैं और इनकी गुल्ली बना लेते हैं उसके बाद में इसको फ्राई करेंगे और फ्राई करने के बाद में फिर हम डाल देंगे बक्खर में जो हमारा बक्खर था और बक्खर में हम ने इस खोड़ी की काफी सारी गुली बना लिया हमें क्या अगार्ण है करंड तो हम आदे लीटर के सम्थिंग इसमें रिवाइंड का यूज मissä कर रहे हैं और रिवाइंड को आदे Each रिफाइंड गरम होने तक का बेट का लेना है और इसको जो गुली बनाई हमने खोया की और मेंदा की इसको इसमें डाल देना है और एक बात का ध्यान अच्छा है कि जो आज है उसको बहुत धीमी रखना है आपको जादा तेज आज पे नहीं बनाना है क्योंकि अगर जादा तेज आच पे बनाएंगे तो जो अंदर तक नहीं तल पाएंगे और भार भार से जल जाएंगे इसलिए हमें थोड़ा धीमी आच से इसको सेक ना है इसको तल ना है और जब यह फ्राई हो जाएंगे तो हम लोग इसको वक्कर में डाल लेंगे हमारे जो रसगुले इस तरीके से बनके रेडी हो जाएंगे तो जल्दी से हम लोग जो सारे रसगुलों को इस तरीके से फ्राई कर लेते हैं उसके बाद मैं आपको दिखाएंगे किस तरीके से रसगुले बन जाते हैं अब जो हमने कड़ाई में डाले थे यह हमारे फ्राई हो चुकी है मतलब जादा इनको नहीं करना है नहीं तो यह जल जाएंगे तो भाई इनको जल्दी से बाहर निकाल लेते हैं और निकालने के बाद में जो इनका रिफाइंड है इनके उपर ओयल है उनको नचोड लेते हैं तो हम लोग नचोडने के बाद में क्या करना है किसी वरतन में लेना है और जो हमने बक्कर बनाया था इस बक्कर में सारे गुलाब जामुन जो डाल देंगे और करहाई में जो निव गुलाब जामुन डाल देना है अब हम लोग क्या है इसको जल्दी से नहीं खाएंगे क्योंकि एक दुभंटा इसमें बख्खर अंदर तक जाने में लग जाएगा तो हम लोग इनको इसे हम लोग साम को बना रहे हैं तो हम लोग को सुवे में खाने हैं क्योंकि तब तक बख्खर अंदर तक बैठ जाएगा जल्दी से इस तरीके से सारे रस्कुलो को बना लेते हैं जल्दी से इस तरीके सारे रस्कुलो को बना लेते हैं तो भाई इस तरीके से हमारे सारे रस्कुलो सारे गुलाब जामु जो फिराई हो चुके हैं और रस्कुलो सारे बन चुके हैं अब हम लोग इनको भी निकालके और सारे को बहुने में डाल देते हैं जिसमें की वक्खर था हमारा और उसमें डालने के बाद में आप खुदी देख सकते हैं मतलब काफी सारे गुलाब जामु जामु थे और काफी अच्छे बने हैं और सब कुछ जो हैं बोलकु परफेक्ट है तो आप इस तरीके से इसमें देख सकते हैं बहुने में की सारे रस्कुले हमने बहुने में डाल दी हैं और सारे रस्कुले आप देख सकते हैं कितने अच्छे बने हैं तो इसलिए उम्मीद करता हूँ कि आप जोई इसको देख करके वीडियो को आप भी ऐसे गुलाब जामुन बना पाएंगे तो उम्मीद करता हूँ आपको भी वीडियो बहुत ज़्यादा पसंद आई होगी और आप भी ऐसे गुलाब जामुन बना पाएंगे अगर आपको वीडियो पसंद देए वीडियो को लाइक कर देना चैनल को सस्क्राइब कर देना मिलते हैं दोस्तों न्यू रेस्पी में तब तक के लिए बाई बाई एंड टेक एर